हेलो एवरीवन, आज हम लोग साउथ का इतिहास देखेंगे, जिसको Sangam age कहा जाता था। Sangam age मेनली इधर ही पाया जाता है नीचे की तरफ। तो इसमें चोल, चेर और पांड्य थे, जिसके बारे में हम लोग देखेंगे। इसे मेगालिथिक एज भी कहा जाता था। मेगालिथिक इसलिए कहा जाता था क्योंकि बड़े बड़े पत्थर जब ये मरते थे तो उनके बरियल पे रख दिए थे, जिसे मेगालिथिक एज कहा जाता था। मिरेकल भी कहा जाता है उसे, दफनाने के बाद बड़ा पत्थर रख देते थे। ओके, आ, देख लेते हैं हम लोग। तो इधर चेर थे, ये कावेरी नदी के ऊपर चोल थे और नीचे पांड्य थे। और आप देखते हैं अगले इसमें मैंने बना रखा है, बिल्कुल ऊपर चोल हैं और नीचे पांड्य हैं, इधर चेर हैं। ओके, सबसे पहले चेर देखते हैं। चेर जो केरला में थे मेनली, कैपिटल था इनका वेनेंजियोर, और करयुग भी इनकी दूसरी कैपिटल थी। अनदर कैपिटल जो था मुजरिस था, जो कि पोर्ट था। एक एक कैपिटल इनका दो होता था, एक जो पोर्ट होता था उसको भी कैपिटल ये कहते थे, और एक और कैपिटल होती थी जो कि दूसरी जगह होती थी, अंदर होती थी। फर्स्ट किंग जो थे उदयनजेरल थे इसके, और एम्बलम था इनका बो यानी धनुष। मीनिंग ऑफ चेर जो होता है माउंटेनियन कंट्रीज होता है, जैसे वेस्टर्न घाट में जो माउंटेन्स हैं उधर ही ये लोग रहते थे, तो इसलिए इसे माउंटेनियन कंट्री कहा जाता है। इसका चेरों का पहला एविडेंस जो है वो मिलता है एस्टरे ब्राह्मण थे, एतरे ब्राह्मण जो है उससे मिलता है हमें इसके बारे में। पांड्य जो थे इनका कैपिटल जो है मुदरी मुदरई है, अनदर कैपिटल इनका पोरकई है जो कि एक पोर्ट है। फर्स्ट किंग जो थे इनके नेडियोन थे और एम्बलम था इनका फिश। ओके, इनका पांड्य का मीनिंग होता है प्राचीन देश। फर्स्ट एविडेंस इनका मिलता है इंडिका से, आ, जो कि ये बताता है कि साउथ ऑफ कावेरी में थे, कावेरी के साउथ में थे। अब चोल को देख लेते हैं। चोल का कैपिटल उरयू था, अनदर कैपिटल जो है पोहार और कावेरी पट्टम था जो कि एक पोर्ट था। फर्स्ट किंग जो थे वो थे उरहर पर थे और एम्बलम था इनका टाइगर। चोल का मतलब होता है न्यू कंट्री, और इनका फर्स्ट एविडेंस जो है अष्टाध्यायी से मिलता है, जो पढ़ने ने लिखा था अष्टाध्यायी उससे मिलता है। ओके, अब देखते हैं कि जो Sangam age था इसमें थ्री संगम काउंसिल हुए थे, तीन संगम काउंसिल हुए थे। तो इसमें फर्स्ट संगम जो था मदुरई में हुआ था, चेयरमैन थे अगस्त ऋषि, मेंबर्स थे इसके 549, नंबर ऑफ किंग्स जो थे 89 थे। सम इंपॉर्टेंट साहित्य जो थे ये थे मधुन मुदुनरय और अकंतियम। ओके, अगस्त जो अगस्त ऋषि जो थे उन्होंने उत्तर के सभ्यता को दक्षिण में ले जाने वाले ये पहले व्यक्ति थे। सेकेंड संगम जो हुआ वो कपाटपुरम में हुआ, चेयरमैन थे अगस्त ऋषि, फाउंडर थे इसके तोलका पियर और मेंबर थे 49, नंबर ऑफ किंग जो थे 59। फेमस लिटरेचर है अकंता पीएम और तोलका पीएम, तोलका पीएम अभी भी अवेलेबल है। थर्ड जो संगम हुआ था वो उत्तरी मदुरई में हुआ था, चेयरमैन थे इसके नकीरर, मेंबर थे 49, नंबर ऑफ किंग 49 थे। ओके, लिटरेचर जो था वो था पदी पदिरुपुत्तु और परि परिपादल। ओके, पांड्य डायनेस्टी जो थी, अब देख लेते हैं डिटेल में। पांड्य डायनेस्टी जो थी वो थी first evidence of Pandyas were given by Megasthenes. Megasthenes से मिलता है, जो कि मेगास्थनीज की किताब इंडिका से मिलता है, जो कि इन्होंने लिखा था मेगास्थनीज ने इंडिका में, तो उससे भी पांड्य का एविडेंस मिलता है। According to Megasthenes Pandyas were famous for pearls. मोतियों, मोतियाँ ये लोग कलेक्ट करते थे, सी के ओशन के किनारे थे तो कलेक्ट करते थे और उसका ट्रेड करते थे, इसलिए मोतियों के लिए जाने जाते हैं। Okay, he describe Pandya dynasty as Mahar. Mahar इनको कहा जाता है। सम इंपॉर्टेंट किंग है जैसे नेडियोन। नेडियोन जो है इन्होंने ओशियन वर्शिप को स्टार्ट किया था और नेडियोन का मतलब होता है लंबा आदमी। ओके, नेडुजेलियम जो थे ये तेलंगाना या नयन का युद्ध लड़े थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वॉर है, ये पूछता है 290 एडी में ये वॉर हुआ था। पांड्य वर्सेस चेर प्लस चोर, चेर और चोल मिल गए थे। ओके, मैप में इसमें देखते हैं हम लोग, चेर और जो चोल थे वो मिल गए थे आपस में और इन्होंने पांड्य से लड़े थे। ओके, अब देख लेते हैं हम लोग आगे क्या है। और आ, तो इसमें जीत किसकी हुई? पांड्य जीते थे। पांड्य अकेले जीते, अकेले थे और पांड्य ही जीते थे। Okay, Nakkirar was the court poet of Nedunchezhiyan. Nedunchezhiyan के कोर्ट का जो राजा वो पोएट थे वो थे नकीरर। चोल डायनेस्टी अब देख लेते हैं। चोल में एलन जेट चेलनी जो थे चोल वंश का पहला ऐतिहासिक शासक था। कराइकल जो थे founder of Puhar in Kaveripattinam, Puhar port जो है उसकी फाउंडर थे कारिकल। कराइकल, कराइकल का मतलब होता है बर्न्ड फिट, जला हुआ पैर। ओके, सेन गणन अगले थे, इनको पूर्व जन्म में स्पाइडर या मकड़ा भी कहा जाता है कि पूर्व जन्म में थे। चेर डायनेस्टी देख लेते हैं। चेर डायनेस्टी में सबसे पहले उदयन जेरल जो थे ये कुरुक्षेत्र में भाग लेने वाले योद्धाओं को भोजन कराया था इन्होंने। उदयन जेरल ऐसा कहा जाता है, इनके आ, वो मिलते हैं एविडेंसेस। सेनगुप्त वन जो थे इन्हें लाल चेर भी कहा जाता था। इन्होंने ही पत्नी की पूजा शुरू कर दी थी, पत्नी पूजा, और ये पत्नी पूजा का इसको कंदगी पूजा भी कहा जाता है। और कंदगी पूजा इसलिए कहा जाता है क्योंकि कंदगी का हमारे इतिहास में बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। मणिमैखले नाम की एक पुस्तक लिखी गई है जिसमें कि कंदगी, कोवलन और, और सारे कैरेक्टर्स हैं जिनके बारे में बताया गया है। तो आप यूट्यूब पे या फिर कहीं भी सर्च करके सुन सकते हैं मणिमैखले और एक और कहानी है जिसे मैं आगे बताऊंगा, वो आप सुन सकते हैं उसके बारे में क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। पेरेंजेरल एरमपोपोय जो थे वो थे शुगर केन जो कल्टीवेशन जो था साउथ में इन्होंने शुरू किया था। शिल्पाधिकारम के बारे में मैंने बताया था और मणिमैखले जो थे, मणिमैखले और शिल्पाधिकारम। तो शिल्पाधिकारम में कौन कौन था, तो इसके लेखक थे इलेंगो आदिकल और कैरेक्टर थे कोवलन, कंदगी और माधवी। ओके, मणिमैखले जो थे इसके लेखक थे शीतलय सतन। तो कोवलन और माधुरी की पुत्री जो थी उसकी स्टोरी आगे बढ़ती है, तो उ, उ, उसके बारे में इसमें लिखा गया है। तो आप इसका शॉर्ट जो है थीम आप जान सकते हैं, यूट्यूब पे कोई वीडियो सर्च करके देख लेंगे तो जल्दी से पता चल जाएगा। अभी मेरे पास समय नहीं है यहाँ बताने के लिए कि हम लोग स्टोरी डिस्कस करें। आ, आगे अब हम देखते हैं, आगे गुप्ता एम्पायर है, गुप्ता एम्पायर हम लोग अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू.